Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। हाल ही में भारत ने रावी नदी पर एक महत्वपूर्ण बांध का निर्माण किया है जिसका नाम है शाहपुर कंडी बांध। ये बांध पंजाब में स्थित है और जम्मू एंड कश्मीर की सीमा से लगता है। जम्मू एंड कश्मीर की सीमा से लगने के साथ साथ ये रावी नदी के प्रवाह को Pakistan में अवरुद्ध भी कर सकता है और मीडिया की माने तो कथित तौर पर इसने रावी नदी से होने वाले पानी के प्रवाह को Pakistan में बाधित कर दिया है। भारत और Pakistan के बीच सिंधु नदी जल समझौता 1960 में हुआ था विश्व बैंक की अध्यक्षता में। तो इसके संपूर्ण परिप्रेक्ष्य को समझना आईएएस एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो जाता है और इसलिए आज इन फोकस में हमारा टॉपिक होगा भारत ने Pakistan को रावी जल प्रवाह क्यों रोका। सबसे पहले देखते हैं कि इस टॉपिक के अंतर्गत हमारी चर्चा के क्या पक्ष होंगे। सबसे पहले हमने उस खबर को जान लिया है जिसके कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में है, यानी भारत ने रावी नदी पर एक बांध का निर्माण किया है जिस बांध का ना, नाम है शाहपुर कंडी बांध। तो शाहपुर कंडी बांध पर बांध के निर्माण से रावी नदी से होने वाले जल का प्रवाह Pakistan में बाधित हो गया है और मीडिया की माने तो वो पूरी तरह से रुक गया है। इसी के कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में है। इसलिए शाहपुर कंडी बांध के बारे में जानना और उसके महत्व के बारे में जानना हमारे लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। और हमारे लिए ये भी जानना जरूरी है कि सिंधु जल संधि जो भारत और Pakistan के मध्य 1960 में विश्व बैंक की अध्यक्षता में हुई थी, वो संधि क्या थी, उसकी शर्तें किस तरह से भारत और Pakistan पर लागू होती हैं। अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है ये यूपीएससी की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से जुड़ेगा। भारत और उसके पड़ोसी देशों के साथ उसके संबंधों जैसे खंडों से जोड़ करके आप उसे देख सकते हैं। हम आगे बढ़ें इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारे सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन आप प्राप्त कर सकें और उन प्रोग्राम से आप जुड़ सकें। साथ ही इनफोकस Drishti IAS के Telegram चैनल पर इनफोकस के प्रोग्राम की सभी पीडीएफ फाइल आपको उपलब्ध कराई जा रही है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां जाकर के आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि शाहपुर कंडी बांध है क्या। वस्तुतः ये रावी नदी पर बनाया जाने वाला एक बांध है जो पंजाब में बनाया जाएगा और जम्मू एंड कश्मीर की सीमा से ये लगता है। ये एक बहुउद्देशीय परियोजना का हिस्सा है और बहुउद्देशीय परियोजना का हिस्सा होने के साथ साथ इससे सिंचाई के लिए भी इसका प्रयोग हो सकेगा और सिंचाई के साथ साथ बिजली उत्पादन के अंतर्गत भी इसका प्रयोग हो सकेगा। इसका जो सबसे पहला विचार था ये उन्नीस में इसका विचार आया था। उन्नीस सौ उनासी में जम्मू एंड कश्मीर के मुख्यमंत्री शेख अब्दुल्ला और पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल की उपस्थिति में एक समझौता भी दोनों राज्यों के बीच हुआ था। समझौता यह था कि रावी नदी पर एक बांध बनाया जाएगा, जिस बांध का नाम होगा रणजीत सिंह बांध। और रणजीत सिंह बांध के अलावा पानी के उपयोग को, बेहतर उपयोग को अनुकूलित करने के लिए एक और बांध का निर्माण होगा जिसका नाम होगा शाहपुर कंडी बांध। लेकिन दोनों राज्यों के बीच विवाद की स्थिति में ये मसला स्थगित होता चला गया और इसका, इस परियोजना की जो आधारशिला रखी गई वो उन्नीस सौ पचानवे में रखी गई, जब हमारे देश के प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे। तो पीवी नरसिम्हा राव के कार्यकाल में इसकी आधारशिला रखी गई, लेकिन उसके बावजूद भी दोनों राज्यों के बीच विवाद की स्थिति में वह मुद्दा स्थगित होता चला गया। 2018 में केंद्र सरकार ने इसको एक राष्ट्रीय परियोजना के रूप में लिया और दोनों राज्यों के बीच एक महत्वपूर्ण समझौता हुआ और ये बात सामने आई कि शाहपुर कंडी बांध को तीन वर्ष की अवधि में पूरा कर दिया जाएगा, लेकिन तीन वर्ष की अवधि में पूरा नहीं हो सका। हाल में ये पूरा हो चुका है और इस बांध की जो लंबाई है वो पाँच दशमलव पाँच मीटर होगी और ये एक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना होगी जिससे दो सौ छह मेगावाट बिजली उत्पादन संभव हो सकेगा। ये शाहपुर कंडी बांध है रावी नदी पर और अगर आप ये सिंधु नदी घाटी बेसिन देखें तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये सिंधु नदी है जो भारत से Pakistan में प्रवेश करती है, ये झेलम नदी है, ये चेनाब नदी है, ये रावी नदी है, ये ब्यास नदी है और ये सतलज नदी है। तो इस प्रकार से इन नदियों की स्थिति है। रावी नदी पर यहाँ पंजाब में शाहपुर कंडी बांध बनाया जाएगा जिसकी सीमा जम्मू एंड कश्मीर राज्य से भी लगती है। अब हम ये देखते हैं कि इस बांध का महत्व क्या है। महत्व इस दृष्टिकोण से विशेष रूप से महत्वपूर्ण है कि बिजली उत्पादन भी करेगा और सिंचाई के काम भी आएगा। जैसे भारत के राज्य जम्मू एंड कश्मीर के लिए लगभग एक हजार एक सौ पचास क्यूसेक पानी इससे उपलब्ध हो सकेगा और साथ ही जम्मू कश्मीर से जितना बिजली उत्पादन होगा जम्मू कश्मीर को उस बिजली उत्पादन का जल विद्युत का लगभग बीस प्रतिशत हिस्सा भी प्राप्त होगा। जैसा कि अभी आपको बताया गया था लगभग दो सौ छह मेगावाट ऊर्जा उत्पादन इससे संभव हो सकेगा। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर के सांबा और कठुआ जिले के साथ साथ जम्मू पठानकोट राष्ट्रीय राजमार्ग के क्षेत्र में लगभग बत्तीस हजार हेक्टेयर कृषि भूमि की सिंचाई इससे संभव हो सकेगी। आप देख सकते हैं कि कृषि उत्पादन को बढ़ाने में ये कितने बड़े स्तर पर योगदान दे सकता है। रणजीत सिंह बा, सागर बांध की पूरी क्षमता का प्रयोग करने के लिए जरूरी है कि शाहपुर का शाहपुर कंडी बांध का निर्माण पूरी तरह से सुनियोजित तरीके से पूरा हो सके। शाहपुर कंडी के डाउन स्ट्रीम में यानी उसके निचले हिस्से में पानी को नियंत्रित, पानी की जो नियंत्रित रिहाई की जा सकेगी, उससे माधोपुर बैराज में पानी का बेहतर उपयोग करने में सक्षम हो सकेंगे। तो माधोपुर बैराज का भी सही तरह से संपूर्ण प्रयोग करने में सक्षम होंगे शाहपुर कंडी बांध की वजह से, और उससे सिंचाई क्षेत्र का भी विस्तार होने की संभावना है जो अंततः कन्वर्ट होता है कृषि उत्पादन में।
अब हम ये देखते हैं कि दोनों देशों के बीच जो 1960 में सिंधु जल सिंधु नदी संधि थी, सिंधु जल संधि थी, उसकी शर्तें किस तरह से निर्धारित होती हैं। जैसा कि अभी आपको मैप में दिखाया गया था कि ये सिंधु नदी की अवस्थिति है, यहाँ पर ये झेलम नदी है, इस प्रकार से ये चेनाब नदी है, ये रावी नदी है, व्यास है और ये इस प्रकार से सतलुज है। तो 1960 में विश्व बैंक की अध्यक्षता में भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और Pakistan के अयूब खां के बीच ये संधि हुई थी। इसके अंतर्गत ये निर्धारित किया गया था कि Pakistan का 135 मिलियन एकड़ फीट पानी पर नियंत्रण होगा और भारत का 33 मिलियन एकड़ एकड़ फीट पानी पर नियंत्रण होगा। सामान्यतः पश्चिमी नदियां कही जाने वाली सिंधु, झेलम और चेनाब नदियों के नदियों के पानी पर Pakistan के नियंत्रण को स्वीकार किया गया और उसके बाद रावी, व्यास और सतलुज नदियों के पानी पर भारत के नियंत्रण को स्वीकार किया गया। लेकिन इस पर कई और तरह की बातें भी थी, जैसे भारत पश्चिमी नदियों पर स्टोरेज सिस्टम नहीं बना सकता और अगर भारत किसी तरह से जल विद्युत परियोजनाओं के लिए इन नदियों का प्रयोग करना चाहता है तो वो उसका डिजाइन इस प्रकार से विशिष्ट किया जाएगा, उसके संचालन को इस तरह से निर्धारित किया जाएगा कि Pakistan में जल प्रवाह उससे प्रभावित ना हो और Pakistan को भारतीय परियोजनाओं के डिजाइन पर आपत्ति का अधिकार भी दिया गया। और भारत की सबसे मुख्य शिकायत यही रही कि भारत को इन नदियों पर स्टोरेज सिस्टम बनाने की अनुमति नहीं प्रदान की गई और भारत और Pakistan के बीच किसी न किसी तरह से सिंधु नदी जल के बीच, जो सिंधु जल संधि के बीच अगर किसी तरह का विवाद रहा तो भारत की मुख्य शिकायत एक ये भी रही। उसमें जनवरी 2023 में भारत ने सिंधु जल संधि में संशोधन के लिए Pakistan को एक नोटिस भी दिया था ताकि आपसी बातचीत के माध्यम से इस संपूर्ण मुद्दे को सुलझाया जा सके। लेकिन अब भारत ने ये अब बांध का निर्माण किया है और कथित तौर पर रावी नदी के से होने वाला जो जल प्रवाह है वो Pakistan में इससे बाधित हुआ है। आगे देखते हैं कि इस मुद्दे का डेवलपमेंट किस तरह से होता है और सिंधु नदी जल संधि इसमें किस तरह से किस तरह से इस पूरा सिंधु नदी जल संधि का ये कॉन्टेक्स्ट आता है। इससे संबंधित एक प्रश्न भी देख लेते हैं अंत में। भारत और Pakistan के मध्य संपन्न सिंधु जल संधि 1960 किसकी मध्यस्थता में हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं संयुक्त राष्ट्र, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व को बैंक या उपर्युक्त में से कोई कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके और उन प्रोग्राम का आप लाभ उठा सके। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।